एक शॉर्ट फॉर्म में मैं आपको lifestyle disease का जो एक छोटा सा मैंने और टॉपिक डाला था कि डायबिटीज़ है, थायराइड है, बीपी है, हार्ट डिसीजेज है, हम कौन से सप्लीमेंट लें, कौन से सप्लीमेंट नहीं लें। तो सबसे पहले तो आपको प्रायोरिटी ही सेट करनी है। एक पाँच क्वेश्चन हमेशा आपको अपने दिमाग में रखना है कि आपके साइन एंड सिम्टम क्या हैं, आपके डेफिशिएंसी बॉडी में कौन कौन सी चल रही हैं, आपके जो डिसीजेज हैं ये कौन सी हैं। पहला बेसिक इन तीन का कॉम्बिनेशन आप बनाओगे, sign and symptom, deficiencies and diseases. इन तीन का कॉम्बिनेशन जब आपका बन जाएगा उसके बाद आप देखिए आपको डॉक्टर ने क्या चीज लिखी है, कौन से मेडिसिन्स आपके लिखे हैं, तो उस मेडिसिन्स को आपको चेकआउट करना है। आफ्टर दैट फिफ्थ नंबर पे आ जाता है क्या नहीं लेना है उसको क्रॉस चेक करना है। यानी जो भी आपने सप्लीमेंटेशन सेलेक्ट किया है उसमें से अब अब आपको क्या नहीं लेना है उसको क्रॉस चेक करना है। जब आप इन पाँच चीज़ों को क्रॉस चेक कर लेते हो उसके बाद ही आप अपने लिए एक पाँच से छह सप्लीमेंट सेलेक्ट कर पाओगे कि मैं अपने लिए अब कौन सा सप्लीमेंट खाऊं। अगर आप इस तरीके से डिसीजन लोगे कि इसको डायबिटीज़ है तो ये सप्लीमेंट दे देते हैं, इसको बीपी है तो ये सप्लीमेंट दे देते हैं, इसको हार्ट डिसीज है तो ये सप्लीमेंट दे देते हैं। एक पर्सन आज के डेट में मल्टीपल डिसीजेस से गुजरता है। उसको एक डायबिटिक पेशेंट चार से पाँच साल के अंदर हार्ट पेशेंट और बीपी पेशेंट ऑटोमेटिक बन चुका होता है। तो उस कंडीशन में अगर हम लोग सोचे कि अब डायबिटीज़ के लिए ये दे दें, हार्ट के लिए, बीपी के लिए ये दे दें, फिर डॉक्टर की जो मेडिसिन चल रही है उसके साथ में वो कॉम्बिनेशन बनेगा कि नहीं बनेगा और हमें क्या उन्हें नहीं देना चाहिए, ये सबको जब तक आप मैच नहीं करोगे तब तक आप अपने लिए वो पाँच से छह सप्लीमेंट सेलेक्ट नहीं कर पाओगे जो आपके लिए बेस्ट होने चाहिए। कई लोग डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ के लिए चार पाँच सप्लीमेंट लेते रहते हैं, हार्ट डिसीज है तो हार्ट के लिए ही चार पाँच सप्लीमेंट ले लेते हैं, लेकिन वो बेसिक वो सप्लीमेंट भूल जाते हैं जो उनकी बॉडी के लिए और भी ज़्यादा साथ में ज़रूरी थे, जैसे डेफिशिएंसीज के लिए कि हाँ मुझे अगर कोई डेफिशिएंसीज है तो मुझे वो साथ में कवरेज करनी थी, क्योंकि हर lifestyle disease में या वेल बीइंग के लिए माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का प्रेजेंस और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स का प्रेजेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में हम लोग के मिनरल्स एंड विटामिन सभी कैटेगरी आ जाती है और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में हम लोग का प्रोटीन और फैट, कार्बोहाइड्रेट ये आ जाता है। लेकिन हर चीज़ की मेंटेनेंस के लिए सबसे बेसिक जो रिक्वायरमेंट लगती है मैक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आपके सही होने चाहिए। Even you are planning for weight loss तो लोगों को कंफ्यूजन होता है कि मैं वेट लॉस प्रोग्राम में हूँ, क्या मैं मल्टीविटामिन लूँ कि नहीं, मेरा वेट तो नहीं बढ़ जाएगा। आप ये बताइए, आप वेट लॉस कितने भी प्लान में हो, अगर आप विटामिन डी की डेफिशिएंसी में हो, बी ट्वेल्व में हो, कैल्शियम डेफिशिएंसी में हो, तो ये आपको लेना ही पड़ेगा।
तो आप सप्लीमेंट्स को लेते समय वेट लॉस और वेट गेन का ये कॉम्बिनेशन बना के मत लीजिए कि ये वेट गेन करेगा कि वेट लॉस करेगा। आपको जो भी करना है आप नेचुरल वे में जाके कीजिए, आपके डाइटिशियन से मिलिए, आप डाइट को सेट करके कीजिए, आप अपने फिजिकल एक्सरसाइजेस को बढ़ाइए, उसके हिसाब से आप आपके वेट को मैनेज करने पे आइए। और मैक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की जितनी भी रिक्वायरमेंट है वो आपके रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग, आपके साइन एंड सिम्टम्स के अकॉर्डिंग, आपके डिसीजेस के अकॉर्डिंग में मैच कराइए, तब वो सप्लीमेंटेशन आपकी हेल्थ को इम्प्रूव करेगा। खाली आप नाम लेके अगर किसी प्रोडक्ट को बोलेंगे कि this is for diabetes, this is, this is for heart, this is for BP, तो फिर जब आप कॉम्बिनेशन बनाने बैठेंगे तो आप, आप सोच ही नहीं पाएंगे मैं आप कितने सप्लीमेंट खुद के लिए खाऊं। ओके, आज एक छोटा सा जो आपको एक्सरसाइज करनी है, आपको आपके बारे में पांच चीजें लिखनी है। पहली चीज क्या, आपके बॉडी में साइन एंड सिम्टम क्या है, नोट डाउन कीजिए। आपको सेकंड में लिखना है कि आपकी बॉडी में डेफिशिएंसीज कौन कौन सी है, अभी तक टेस्ट नहीं कराई है तो करा लीजिए। Vitamin D, B twelve, haemoglobin, ये बेसिक टेस्ट है जो आपको ले लेना है। उसके बाद थर्ड नंबर पर डिसीजेस कौन कौन सी है, डिसीजेस नहीं अभी तक निकली है, रेगुलर चेकअप नहीं लिया है तो ले लीजिए, और अगर है तो वो अंडर कंट्रोल में है कि नहीं तो वो आप जरूर चेक कर लीजिए। तो उसमें डायबिटीज, थायराइड, बीपी, आपका केराटिन लेवल जो किडनी के लिए टेस्ट करते हैं, लिवर फंक्शनिंग टेस्ट, ये सब जो नॉर्मल बेसिक बेसिक टेस्ट है, कोलेस्ट्रॉल, ये सब कैसा है ये आप इसको जरूर ले लीजिए। उसके बाद इन सब का मैच करते हुए आप डॉक्टर से मिलिए, देखिए आपकी स्टेज क्या है। जैसे अभी कविता के ग्रुप से मेरे पास कॉल आया था कि हस्बैंड का को डायबिटीज के लिए क्या दूं। मैंने सबसे पहले रिपोर्ट मांगी। रिपोर्ट में क्या है, रिपोर्ट में H B A one C ग्यारह था। ग्यारह मतलब इतना हाई डायबिटिक केस है कि अगर आप सोचे कि उसे सप्लीमेंट से कंट्रोल कर रहे हैं, नॉट पॉसिबल। तो सबसे पहले आपको डॉक्टर से मिलकर आपकी मेडिसिन ही सेट करनी होगी। जब तक आप मेडिसिन सेट नहीं करोगे आपकी बीमारी के लिए, तब तक कोई चीज असर करने ही वाली नहीं है। इसलिए सबसे पहले डॉक्टर से मिलके आप आपके मेडिसिन को सेट कीजिए। मेडिसिन उनका सेट किया, पीपी फास्टिंग दोबारा से चेक किया हफ्ते भर के अंदर, वो नॉर्मल पे आया। Now we can think for कि अब हम क्या करें, अब हम सप्लीमेंटेशन ऐड करने हैं तो अब हम कौन से करें। तो जब भी आप बीमारियों के लिए डिसीजन ले रहे हैं तो फर्स्ट डॉक्टर से मिलकर मेडिसिन को सेट कीजिए। मेडिसिन सेट होने के बाद आप देखिए कि वो जो बीमारी है वो अंडर कंट्रोल में है कि नहीं। जब वो अंडर कंट्रोल में आ जाती है उसके साथ अब आप ऐसे कौन से सप्लीमेंटेशन लें जिससे कि आप उस मेडिसिन को भी आप कम कर सके, उसका आपको इफेक्ट दिखाई दे और साथ में आपके वेल बीइंग मेंटेनेंस के लिए हो। जैसे अगेन डेफिशिएंसीज कौन सी है, डिसीजेस साथ में आपकी जो भी है वो कौन कौन सी है, और आपको क्या नहीं लेना चाहिए और डॉक्टर ने क्या क्या दिया है उसको छोड़ के आप क्या क्या ले सकते हैं। आप जब तक बैठ के अपने लिए ये होमवर्क नहीं करेंगे तब तक आप आपके लिए best four to five supplement नहीं निकाल सकते कि मुझे मेरे लिए क्या खाना चाहिए। तो I hope आज की ट्रेनिंग आप लोग के लिए फ्रूटफुल रही होगी और इसके अकॉर्डिंग आप अपने लिए वेल सप्लीमेंट्स का डिसीजन लीजिए। ये शॉर्ट ट्रेनिंग आज प्रोग्राम था सिर्फ ये बताने के लिए कि आप डेफिशिएंसीज और डिसीजेस के बारे में किस तरीके से आप अपने सप्लीमेंट के बारे में सोचें और उनको कंटिन्यू कर सकें।